दोस्तों english में एक फ्रेज होता है one of, जिसकी हिंदी होती है मैं से एक। अब यहाँ नियम यह है कि one of के बाद हमेशा प्लूरल नाउन आता है, बहुवचन संज्ञा आती है, क्योंकि जब वहाँ ज़्यादा होगा तभी तो उसमें से एक की बात होगी। For example, Sachin is one of the best cricketers of India, यानी सचिन इंडिया के सबसे अच्छे क्रिकेटर्स में से एक है। हम ये नहीं कह रहे कि सचिन सबसे अच्छा क्रिकेटर है, हम कह रहे हैं सबसे अच्छे क्रिकेटर्स में से एक है। तो कई बार लोग क्या करते हैं कि क्रिकेटर में एस लगाना भूल जाते हैं। इसी तरह गौर करें, India is one of the most powerful countries of the world. तो गौर करें यहाँ पर कंट्रीज आएगा ना कि कंट्री। हिंदी है इंडिया दुनिया के सबसे शक्तिशाली देशों में से एक है। और अगर हम बोलें India is the most powerful country of the world तो फिर ठीक है, क्योंकि इसमें one of नहीं आया। इसी तरह Sachin is the best cricketer of India, इसमें भी one of नहीं है, लेकिन one of लगाओगे तो उसके बाद प्लूरल नाउन लेना है। अब एक सेंटेंस आप भी बनाइए। See you soon.